नमस्कार दोस्तों, AMBEDKAR classes के YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कंप्लीट lucent GK के बायोलॉजी के चैप्टर वाइज onliner क्वेश्चन को, जो आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, जिसका पोषक पदार्थ का टॉपिक है विटामिन, यानी विटामिन से संबंधित हम लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन, विटामिन का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए, विटामिन का आविष्कार किसने किया था? फंक ने किया था। और कब किया था? 1911 में किया था। विटामिन का आविष्कार किसने किया था? फंक ने किया था। और कब किया था? 1911। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, जल में घुलनशील, जल में घुलनशील विटामिन है। देखिए कौन सा विटामिन जल में क्या होता है? घुलनशील होता है बोल रहा है। तो विटामिन बी और सी, विटामिन बी और सी जो है जल में घुलनशील होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, वसा में घुलनशील विटामिन है। देखिए जल में घुलनशील विटामिन क्या पढ़े थे? बी और सी। इसको छोड़ के जैसे ए डी ई के, ये सब क्या होगा? वसा में घुलनशील होता है। किसमें? वसा में घुलनशील। जल में बी और सी, वसा में ए डी ई के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार, विटामिन बी बारह किसमें पाया जाता है? देखिए ये बहुत सारा एग्जाम में देता है, प्राय प्राय क्वेश्चन मिलता है आपको। विटामिन बी बारह किसमें पाया जाता है? तो किसमें पाया जाता है? तो कोबाल्ट, कोबाल्ट में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्राय हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता ही आता है। विटामिन डी का जो संश्लेषण होता है या विटामिन डी का जो स्रोत होता है, क्या होता है? विटामिन डी का स्रोत होता है सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पैरावैगनिक किरणों द्वारा त्वचा के किसके द्वारा होता है? तो ये कोलेस्ट्रॉल द्वारा होता है। विटामिन डी का जो संश्लेषण होता है सूर्य के प्रकाश में उपस्थित जो पैरावैगनिक किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा होता है। बहुत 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 बार क्वेश्चन ये आता है ज़्यादातर, विटामिन डी कहाँ से मिलता है? तो सूर्य के प्रकाश से। तो सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पैरावैगनिक किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल में उपस्थित होने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छः, न्यूक्लिक अम्ल का कार्य क्या है? क्रोमेटिन जाल का निर्माण करना। क्रोमेटिन जाल का निर्माण, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूक्लिक अम्ल का कार्य क्या होता है? क्रोमेटिन जाल का निर्माण करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात, अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने का कार्य कौन करता है? देखिए अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पहुंचाने का कार्य कौन करता है? न्यूक्लिक अम्ल। किसके द्वारा होता है? न्यूक्लिक अम्ल। नेक्स्ट है खनिज। खनिज नेक्स्ट टॉपिक क्या है हम लोग का? खनिज। खनिज से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस इसमें अभी पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, शरीर की उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है? देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है? शरीर की उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है? तो कौन करता है? खनिज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक खनिज है। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक खनिज क्या है?
आयोडीन। आयोडीन जो है थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन, गर्भवती स्त्रियों में प्राय किस खनिज की कमी होती है? देखिए ये प्राय ज़्यादातर जानते ही हैं, गर्भवती स्त्रियों में प्राय किसकी कमी होता है? आयरन। साथ ही क्या कैल्शियम, आयरन और कैल्शियम, आयरन तो सब कोई जानते ही जानते हैं, साथ में क्या कैल्शियम भी होता है कमी। तो गर्भवती स्त्रियों में प्राय किस खन, किस खनिज की कमी होती है? कैल्शियम और आयरन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर चार, खाने वाले पदार्थ को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? देखिए खाने वाले पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ये भी बहुत अधिक क्वेश्चन आता है। सोडियम बेंजोइट, सोडियम बेंजोइट जिसका सूत्र होता है C six H five C double O N A, sodium benzoate जिसका सूत्र होता है C six H five C double O N A. Next topic देखेंगे जल। जल से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन सब पढ़ेंगे। तो देखिए जल से संबंधित जो देखिए नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे जल। जल से संबंधित जो एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन सबको पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबको। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन, मनुष्य के शरीर में शरीर के भार का कितना प्रतिशत जल होता है? बोल रहा है मनुष्य के शरीर में शरीर के भार का कितना प्रतिशत जल होता है? पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत जो होता है जल होता है। मनुष्य के भार का जितना पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, हमारे शरीर के ताप यानी स्वेदन, स्वेदन यानी क्या बोलते हैं? पसीना तथा वाष्पन द्वारा नियंत्रित करते हैं, नियंत्रित करता है। देखिए हमारा जो शरीर में पसीना, पसीना और वाष्प के द्वारा, स्वेदन यानी पसीना और वाष्प के द्वारा किसको नियंत्रित करता है? तो जल को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन, शरीर के अवशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जन का महत्वपूर्ण माध्यम क्या है? तो जल। देखिए शरीर के अवशिष्ट पदार्थ उत्सर्जन का महत्वपूर्ण माध्यम क्या है बोलने से जल, जैसे कि मूत्र और ये के द्वारा, मल के द्वारा प्राप्त जो जल, जल के, जल के उत्सर्जन से ही होता है। तो देखिए इस वीडियो में हम लोग सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किए। अगर आपको को-, कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट करें, और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करें।